शिल्पी क्लासेस जोधपुर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे 6 July 2020 के Current Affairs. तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया गया है? अब इसको क्या कहते हैं? इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव्स कब मनाया गया है? फोर्थ July को। अब देखिए, ये ज़रूरी नहीं है कि फोर्थ July को ही मनाया जाए, जो जुलाई का फर्स्ट सैटरडे होता है उस दिन ये दिन मनाया जाता है। तो 2020 में ये 4 July को मनाया जा रहा है। अब कोऑपरेटिव्स क्या होते हैं? जितने भी कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, जहाँ पे भी संस्थाएँ हैं छोटी-छोटी बैंक से जो छोटी होती है उसको क्या कहा जाता है? कोऑपरेटिव। तो international day of cooperative fourth July को मनाया जाता है। अब देखिए, एक होता है नेशनल डे जो किसी एक कंट्री में मनाया जाता है, एक होता है इंटरनेशनल डे जो दो या दो से ज़्यादा कंट्री मनाते हैं, और एक होता है वर्ल्ड डे, जैसे वर्ल्ड हेल्थ डे हो गया, वर्ल्ड अर्थ डे हो गया, वर्ल्ड वाटर डे हो गया। तो ये पूरा वर्ल्ड मनाता है, मतलब हर एक कंट्री बनाती है। आज का क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए अपने चार अस्पतालों में प्लाज्मा थेरेपी शुरू की है? अब देखिए, कम से कम जब से ये कोरोना स्टार्ट हुआ है उसके बाद से ये प्लाज्मा थेरेपी बहुत ज़्यादा होती है। अब इसमें क्या होता है कि जो कोरोना का जो पेशेंट है उसको ट्रीट कैसे कर रहे हैं, ये कोई वैक्सीन तो बनी नहीं है, बट जो एक्सपेरिमेंट्स है वो अभी तक चालू है। तो इसमें जो प्लाज्मा है, जो इन्फेक्टेड पर्सन का, मतलब जो रोगी है उसका प्लाज्मा की जगह किसी जो स्वस्थ पर्सन है उसके प्लाज्मा को डाल देते हैं। और प्लाज्मा कहाँ पे होता है? ब्लड के अंदर। तो जब ये होता है तो इस तरह से भारत सरकार इंडिया के अंदर ऐसा करने से इनको पॉजिटिव रिजल्ट मिले हैं। अब जो अभी-अभी इलाज के लिए अपने चार अस्पतालों में प्लाज्मा थेरेपी शुरू की है वो है उड़ीसा गवर्नमेंट। अब उड़ीसा से जान लेते तो उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के गवर्न उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के अभी-अभी मुख्य न्यायाधीश जो हाई कोर्ट के बने हैं वो है मोहम्मद रफ़ीक। मो जीवन पहल और मो प्रतिमा पहल उड़ीसा गवर्नमेंट ने स्टार्ट करी। Satkosia tiger reserve, Simlipal national park और गहीरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उड़ीसा में है। और चिल्का लेक जो कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी लेक है वो कहाँ पे है? उड़ीसा में। अब देखिए, प्लाज्मा थेरेपी का एक और क्वेश्चन है कि प्लाज्मा बैंक अभी अभी कहाँ पे स्थापित हुआ है? तो सबसे पहला जो भारत में प्लाज्मा बैंक कहाँ पे खुला है? दिल्ली में, और दूसरा असम के अंदर।
नेक्स्ट आज का क्वेश्चन नंबर थ्री है, हाल ही में दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश कौन बना है? तो जो पांचवा देश हमारा भारत अभी अभी बना है, पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, हाल ही में एनएचआई के अध्यक्ष सुखबीर सिंह संधू का कार्यकाल कितने अवधि के लिए बढ़ाया गया है? तो इनका अभी अभी छः माह के लिए और बढ़ाया गया है। अब बात कर लेते हैं एनएचएआई के बारे में। तो एनएचएआई का फुल फॉर्म है National Highway Authority of India. Important question है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में ई कचरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो अभी अभी ई कचरे का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक कचरे का सबसे बड़ा उत्पादक अभी अभी किसे बना गया है? चीन में। तो ये रिपोर्ट जो है यूएन की तरफ से, यूनाइटेड नेशन की तरफ से ये रिपोर्ट आई है और चीन को ई कचरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः है आज का, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य को फूड पार्कों में सुधार के लिए चार हजार करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो अभी अभी केंद्र सरकार ने कर्नाटक गवर्नमेंट को फूड पार्कों में सुधार के लिए चार हजार करोड़ की मंजूरी दी है। अब कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलोर, जिसको इलेक्ट्रॉनिक सिटी ऑफ इंडिया भी कहा जाता है और 2014 के बाद स्टार्टअप कैपिटल ऑफ इंडिया भी बेंगलोर को ही कहा जाता है। देखिए, online coaching portal get set go Karnataka government ने शुभारंभ किया था इसका। आपात मित्रा ऐप और मेघ संदेश ऐप भी कर्नाटक गवर्नमेंट ने किया। कोरोना पर वॉच रखने के लिए कोरोना वॉच ऐप कर्नाटक सरकार ने, और बुखार क्लिनिक स्थापित करने की घोषणा हर डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग जगह पे government government hospitals, government offices, यहाँ तक कि जेल में भी इसकी स्थापना करने की घोषणा की है कर्नाटक गवर्नमेंट ने। आज का क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आसपास नामक हेल्पलाइन शुरू की है? तो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए अभी-अभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने आसपास नामक हेल्पलाइन शुरू की है। जैसे सेतु ऐप है, वैसे ही आसपास ऐप भी भारत के लिए ही है। नेक्स्ट, कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना मध्य प्रदेश में स्टार्ट की गई। जीवन शक्ति योजना, जिसमें महिलाएं मास्क बनाएगी और जो मध्य प्रदेश सरकार है उनसे एक मास्क के ग्यारह रुपये उनको देगी। संकल्प योजना, जिसको उमरिया जिले में स्टार्ट किया गया है, जो कि बुजुर्गों को सहायता प्रदान करने के लिए है, वो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। और सबसे खराब शिशु मृत्यु दर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ इंपॉर्टेंट, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने अगले दशक के मध्य तक सत्ता में बने रहने के चुनाव जीता है? मतलब दो हज़ार, दो हज़ार चौंतीस तक अब रशिया के राष्ट्रपति कौन रहेंगे? व्लादिमीर पुतिन, जो कि आप फोटो में देख रहे हैं, इसका नाम क्या है? व्लादिमीर पुतिन। तो अब ये 2034 तक यही रहेंगे, मतलब एक तरह से डिक्टेटरशिप भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में किसने संस्कृत में अपना पहला समाचार पत्रिका कार्यक्रम प्रसारित किया है? तो ये किसने किया है? ऑल इंडिया रेडियो, जिसको आकाशवाणी समाचार भी कहा जाता है। तो इसका आंसर है option number B, All India Radio, जिसने संस्कृत में अपना पहला समाचार पत्रिका कार्यक्रम प्रसारित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने वीडियो केवाईसी के माध्यम से खाता खोलने की सुविधा शुरू की है? तो अभी-अभी इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने वीडियो केवाईसी के माध्यम से खाता खोलने की शुरुआत की है। अब केवाईसी का मतलब क्या होता है? नो योर कस्टमर, जिसमें आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक आपकी सेल्फी लगेगी, तो इससे आपका ऑनलाइन खाता खुल जाएगा। आज का क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में किस देश के बैडमिंटन खिलाड़ी लीन डैन ने संन्यास लिया है? तो अभी-अभी जो चीन के बैडमिंटन खिलाड़ी है लीन डैन, उन्होंने संन्यास की घोषणा की है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखिए, एशियन यूथ गेम 2021 कहाँ पे होने वाले हैं? चाइना में। नाइनटीन्थ एशियन गेम्स 2022, जिसको स्मार्ट ट्रिपलेट्स भी कहा जाता है, वो भी कहाँ होने वाला है? चीन में। विंटर ओलंपिक्स 2022 चीन के अंदर। 2022 एशियन पैरा गेम्स फीफी, वो भी कहाँ होंगे? चाइना में। नई डिजिटल करेंसी डीसी और ईपी की लॉन्च किसने करी? चाइना ने। और अभी अभी फास्ट मैगलेव, मतलब जो बुलेट ट्रेन से डबल से भी ज़्यादा स्पीड में जो ट्रेन का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट चीन ने किया है, जिसको क्या कहा, क्या नाम दिया है? Maglev. Next twelfth number question है, हाल ही में आंध्र प्रदेश का नया मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो इनको किसने किया है? रमेश कुमार को नियुक्त किया है। अब ये नियुक्त कौन करता है? राज्य सरकार के अंदर कोई भी चीज़ को नियुक्त करनी होती है तो वो राज्यपाल करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, हाल ही में ड्रग डिस्कवरी हैकथन 2020 का शुभारंभ किसने किया? तो इसका आंसर है रमेश पोखरियाल निशंक, जो कि हमारे ministry of human resource development है, तो उन्होंने अभी-अभी ड्रग डिस्कवरी हैकेथन का शुरुआत किया है। नेक्स्ट आज का क्वेश्चन नंबर 14 है, हाल ही में किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने कीटाणुनाशक बॉक्स यूनि यूनिसवेर विकसित किया है? देखिए यूनिसवेर नाम आते ही आपके दिमाग में आना चाहिए आईआईटी रुड़की, और आईआईटी रुड़की से आपको ये फोटो दिमाग में आनी चाहिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। और आज का आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्वच्छ सर्वेक्षक 2021 के लिए टूल किट लॉन्च किया है? तो इसका आंसर है हरदीप सिंह पुरी ने अभी अभी स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के लिए टूल किट लॉन्च किया है। तो कल के वीडियो का क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई ग्रंथालय का उद्घाटन किया है? तो अभी अभी उत्तराखंड गवर्नमेंट ने किया है। और आज का क्वेश्चन जो आपके लिए है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री एडवर्ड फिलिप ने इस्तीफा लिया है? तो ऑप्शन है फ्रांस, इटली, ब्राज़ील या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और डेली आप सुबह सुबह 10 बजे आप सिर्फ ये Current Affairs पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। Thank you.